Welcome to AB studies. AB studies में आपका स्वागत है। हमारे हिस्ट्री की इस लेक्चर सीरीज में हम अभी कवर कर रहे हैं Modern history of India को। आधुनिक भारत के इतिहास को हम डिस्कस कर रहे हैं हमारे लेक्चर सीरीज जो कि क्या किसके, तो इतिहास के। इस वीडियो में हम जानेंगे Lucknow pact के बारे में। Lucknow pact में क्या हुआ था कि आईएनसी इंडियन नेशनल कांग्रेस और Muslim League, All India Muslim League जो है, जो अलग-अलग पार्टियां थी, दोनों जो है अलग-अलग क्षेत्र में थे, दोनों की विचारधाराएं अलग थी। लेकिन Lucknow pact में ऐसा क्या हो गया था कि दोनों एक साथ आ गए और ब्रिटिशर्स के खिलाफ जो है बढ़ चढ़कर इन्होंने इंडियन नेशनल मूवमेंट में हिस्सा लिया। उसके बारे में हम जानेंगे इस वीडियो में। हमारे लास्ट लेक्चर में हमने कवर किया था गांधीयन एरा को। हमने पढ़ा था कैसे 1915 में महात्मा गांधी जो है वो साउथ अफ्रीका से भारत आते हैं और भारत में इंडियन नेशनल मूवमेंट में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते हैं और भारत को स्वतंत्रता दिलाने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो जाकर जरूर देख लीजिए, आई बटन में आपको मिल जाएगा लिंक और लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। इसके अलावा आप, अगर आपको हमारे लेक्चर्स की पीडीएफ चाहिए तो वो आपको मिलेगी हमारे टेलीग्राम ग्रुप से। टेलीग्राम ग्रुप का जो लिंक है वो यहाँ पर दिया गया है। इसके अलावा टेलीग्राम ग्रुप का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। और इसके अलावा जो है A B studies नाम का हमारा फेसबुक पेज है, आप वहाँ भी हमें फॉलो कर सकते हैं। फेसबुक पर लिखिए A B studies, page मिल जाएगा, उसको फॉलो कर लीजिए, जिससे कि हमारे सभी लेटेस्ट अपडेट जो है वो आपको आसानी से मिल जाएंगे। अब देखिए Lucknow pact. Lucknow pact के पहले जो है हमें जानना पड़ेगा मुस्लिम लीग के बारे में। क्यों मुस्लिम लीग का गठन हुआ था? तो ब्रिटिशर्स की जो पॉलिसी थी फूट डालो और शासन करो, इसी के तहत जो है ब्रिटिशर्स ने हिंदू मुस्लिम के बीच में जो है भड़का दिया था किसको, तो मुस्लिमों को हिंदुओं के खिलाफ। अब मुस्लिम मांग करने लगे सेपरेट इलेक्टोरेट की, उनकी जो है निर्वाचित क्षेत्र जो है उसमें केवल वो चाहते थे कि मुस्लिम ही वोट करे, प्रतिनिधि उन्हीं का हो। तो इन्हीं सब कारणों से जो है मुस्लिम लीग का फॉर्मेशन हुआ था। और वो क्योंकि अलग विचारधारा रखती थी तो आईएनसी से काफ़ी डिफरेंट थी। लेकिन बाद में क्या है, ब्रिटिशर्स से वो भी परेशान। शुरू में तो उनको लगता था कि ब्रिटिशर्स काफ़ी अच्छे हैं क्योंकि सेपरेट इलेक्टोरेट की जो उनकी डिमांड थी उसको पूरी कर दी थी। लेकिन बाद में पता चला ये अच्छे अच्छे कुछ नहीं है, आपस में लड़वा दिया और हमें जो है हमारे ही घर से निकाल के मारेंगे। तो फिर जो है वो आ जाते हैं किसके पास, तो Lucknow pact में हाथ मिला लेते हैं आईएनसी के साथ में। तो चलिए शुरू करते हैं हमारे इस वीडियो को Lucknow pact के ऊपर, जो कि पूरा का पूरा डिस्कशन रहेगा। देखिए सबसे पहले क्या है, फॉर्मेशन ऑफ मुस्लिम लीग के बारे में जानते हैं। तो लॉर्ड मिंटो जो कि वायसराय था कब, तो जब मुस्लिम लीग का फॉर्मेशन हुआ था या फिर 1906 का कार्यकाल था इसका। तो लॉर्ड मिंटो ने तरकीब भिड़ाई थी क्या, तो हिंदू मुस्लिमों को आपस में लड़वाने की, जिसमें हिंदू में कौन थे, तो आईएनसी, आईएनसी में मुस्लिम और हिंदू दोनों थे। तो चाहते थे कि आईएनसी को तोड़ना चाहते थे क्योंकि आईएनसी उस समय जो है काफ़ी बड़ा राजनीतिक संगठन बन गया था जो कि ब्रिटिशर्स के खिलाफ उनके लिए जो है नाक में दम करके रखा था किसकी, तो अंग्रेजी अधिकारियों की। तो चाहते थे इसको तोड़ना, इसकी शक्ति कम करना, तो उसके लिए क्या फूट डालना था, तो किसके किसके बीच में डाले, तो हिंदू मुस्लिम उनको दिखा। तो हिंदू मुस्लिम के बीच में फूट डालकर मुस्लिमों को है जो है अपनी एक बड़ी शक्ति के रूप में इस्तेमाल करना चाहते थे कौन, तो लॉर्ड मिंटो। इसी के तहत जो है उन्नीस, एक अक्टूबर 1906 में बुलाते हैं किसको, तो आगा खान।
आगा खान कौन थे? तो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के लीडर थे। तो आगा खान को शिमला में मिंटो जो है मिलने के लिए बुलाते हैं और आगा खान अपने एक सत्तर लोगों की डेलीगेट लेकर मतलब अपना दल फल चेले चौपाटी को लेकर पहुँच जाता है शिमला में। कहाँ? क्यों? तो लॉर्ड मिंटो से मिलने के लिए। वहाँ मीटिंग होती है। फिर जो है तीस दिसंबर 1906 को ढाका के नवाब, ढाका क्या? तो आज जो बांग्लादेश है उसकी जो राजधानी है ढाका, उस वक्त भी बांग्लादेश जो कि उस समय ईस्ट बंगाल के नाम से जाना जाता था, उसकी राजधानी थी ढाका। तो वहाँ के नवाब सलीमुल्लाह इनवाइट करते हैं जितने भी बड़े बड़े मुस्लिम लीडर्स होते हैं उनको कहाँ पर? तो ढाका में समिट के लिए। और वहाँ जो है उनके गैदरिंग के बाद ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का फॉर्मेशन कर दिया जाता है। कहाँ पर? तो 30 दिसंबर 1906 में ढाका में। कौन थे लीडर? मतलब जो समिट बुलाया गया था तो उसके हेड कौन थे? तो सलीमुल्लाह, जो कि ढाका के नवाब थे उस वक्त। फिर क्या होता है कि 1909 में आता है Indian council act. Indian council act को मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म भी कहा जाता है, क्योंकि मॉर्ले और मिंटो दो लोग, मॉर्ले तो था वाइसराय और मिंटो जो था उस वक्त जो है वो विधानसभा का एक कार्यकारी था। तो ये दोनों मिलकर जो है रिफॉर्म लाते हैं। इंडियन काउंसिल एक्ट 1909 जब आता है, अब क्या है इसके बाद जो है हर दस दस साल में काउंसिल एक्ट आने लगा था, क्योंकि क्राउन का रूल डायरेक्ट चलने लगा था। पहले चार्टर एक्ट आता था तीस तीस साल में, लेकिन जब क्राउन का रूल हो गया था अठारह सौ सत्तावन के बाद में, तो उसके बाद जो है दस दस साल में भारत में शासन प्रणाली को अच्छी करने, सुव्यवस्थित करने के लिए काउंसिल एक्ट लाया जाता था ब्रिटेन के गवर्नर के द्वारा। तो देखिए मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म आया, इसमें क्या था कि मुस्लिम्स को दे दी गई सेपरेट इलेक्टोरेट, सेपरेट इलेक्टोरेट दे दी, दे दी गई। अब क्या है दोनों में डिफरेंस, मुस्लिम के एरिया में हिंदू नहीं लड़ सकते थे चुनाव, जो भी वहाँ वोटर होते थे वो मुस्लिम होना उनका अनिवार्य था, हिंदू लोग वोट नहीं कर सकते थे। इससे क्या हो गया, मन मुटाव पनप गया हिंदू और मुस्लिम के बीच में। ब्रिटिशर्स यही तो चाहते थे, चाहते थे कि आपस में लड़े, ऐसे भी तो कब्जा कर ही लिया था। अब जब लोग जो ब्रिटिशर्स को भगाना चाह रहे हैं, अगर उनके बीच में मतभेद हो गया, आपस में लड़ते रहेंगे, तो उनका काम तो और आसान, और आसान से यहाँ से धन दौलत लूट के जाना, फर्स्ट क्लास एकदम शांति से राज करते। तो ये सोची समझी चाल थी ब्रिटिशर्स की। क्या चीज़? तो फॉर्मेशन ऑफ मुस्लिम लीग। उसके बाद जो है, क्योंकि लॉर्ड मिंटो ने सेपरेट इलेक्टोरेट दिया था कि रिलीजन के बेसिस पर मुस्लिम्स को, तो इसीलिए जो है father of communal electorate in India कहा जाता है किसको? तो लॉर्ड मिंटो को। फिर देखिए आगे देखते हैं, मॉर्ले मिंटो जो रिफॉर्म्स आया था उसके फीचर्स क्या थी। तो सबसे पहले जो है साइज बढ़ा दिया गया था विधान परिषद का। उसमें क्या किया गया, 16 से साइज को सीटें जो थी विधान परिषद में उसको बढ़ाकर 60 कर दी गई और मुस्लिम्स को जो है और अधिक रिप्रेजेंटेशन दे दिया गया। क्यों दे दिया गया? ताकि जो है हिंदुओं के मन में विरोधाभास इसके प्रति उभरे और मुस्लिमों से जो है मन मुटाव हो जाए हिंदू का। तो इसीलिए मुस्लिमों को स्पेशल रिप्रेजेंटेशन दे दिया गया और इंक्रीज कर दी गई सीटें। फिर जो है केंद्र और राज्य दोनों में जो है बहुमत बनाए रखने के लिए जो है सीटें बढ़ाई गई और मुस्लिम के साथ साथ हिंदुओं को भी कुछ वर्गों में सीटें दे दी गई। फिर थोड़ी रियायतें बरती गई। अब क्या था कि पहले जो है भारत के लोग सवाल नहीं पूछ सकते थे, लेकिन उनको थोड़ी छूट दी गई और विधायक में वो लोग जो है बजट हो गया, विकास के ऊपर हो गए, ऐसे मुद्दों पर कोर्ट में सवाल उठा सकते थे सरकार पर, लेकिन सप्लीमेंट्री क्वेश्चन ही पूछ सकते थे और कम से कम उनको जो है दो दिन पहले इसकी सूचना देनी पड़ती थी। उसके बाद देखिए, जो छूटें दी गई थी उसी के आधार पर सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा जो है पहले इंडियन बनते हैं जो कि वायसराय काउंसिल में एग्जीक्यूटिव के तौर पर नियुक्त किए जाते हैं और पहले भारत के भारतीय होते हैं जो कि विधायिका में एक अच्छे पोस्ट पर नियुक्त किए जाते हैं। इसके बाद जो है क्योंकि सेपरेट इलेक्टोरेट दिया था, इसी के लिए फादर ऑफ कम्युनल इलेक्टोरेट कहा जाता है किसको, तो मॉर्ले मिंटो को। इसके बारे में तो हमने पढ़ लिया। और इस अंतिम पॉइंट जो है वो क्या है, सेपरेट रिप्रेजेंटेशन दे दिया जाता है किसको, तो प्रेसिडेंसी कॉरपोरेशन को, मतलब जो भी राजा महाराजा के वंशज थे उनको, फिर चेंबर ऑफ कॉमर्स और यूनिवर्सिटी और जमींदार के लिए जो है सेपरेट रिप्रेजेंटेशन कर दिया जाता है किसमें, तो राज्यसभा विधानसभा में सेपरेट इनको दे दिया जाता है रिप्रेजेंटेशन। फिर देखिए कुछ बैकग्राउंड देखते हैं हम लोग, पृष्ठभूमि देखते हैं Lucknow pact के बारे में। तो सबसे पहले क्या है, जब 1906 में मुस्लिम लीग का फॉर्मेशन होता है तो इनका जो संगठन होता है, मुस्लिम लीग का जो भी ऑर्गेनाइजेशन होता है, वो सबसे पहले प्रो ब्रिटिश स्टांस रहता है, मतलब ये लोग जो है ब्रिटिशर्स को मानते थे, उनका समर्थन करते थे। तो स्टार्टिंग में ऐसा हुआ, लेकिन पहले वर्ल्ड वॉर के बाद में जब क्लेम्सफोर्ड जो कि उस समय के भारत में वाइसराय थे, वो भारतीयों से उन्होंने युद्ध में समर्थन करने के बदले में भारत को अच्छी सुशासन व्यवस्था देने की बात रखी थी, लेकिन बाद में जब वर्ल्ड वॉर खत्म होता है तो ऐसा कुछ नहीं होता है, हालत और बदतर हो जाती है। लोगों को लगा था, खास करके मुस्लिम लीग को लगा था कि अब उनको जो है सरकार में जगह मिलेगी, एक स्पेशल रिप्रेजेंटेशन मिलेगा, स्पेशल राइट्स मिलेंगे, भारत की स्थिति सुधरेगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है, हालत और ख़राब कर दी जाती है। वर्ल्ड वॉर के बाद में जो भी वादे किए गए थे सब तोड़ दिया जाता है। तो इसमें क्या है, गुस्सा भड़क जाता है। कांग्रेस तो पहले से ही गुस्सा थी, भारत के लोग पहले से ही परेशान थे, लेकिन मुस्लिम लीग जो है सेपरेट इलेक्टोरेट के चक्कर में ब्रिटिशर्स का साथ देने लगी थी, समर्थन करने लगी थी। इसके बाद उनकी भी आंखें खुल जाती हैं और सब जो है ब्रिटिशर्स के खिलाफ आंदोलन करने के लिए और ज़्यादा आतुर हो जाते हैं। फिर मोहम्मद अली जिन्ना ने इसको देखा एक अपॉर्चुनिटी के तौर पर। जब देखा कि मुस्लिम लीग के लोगों में, मुस्लिम लीग क्या तो आगा खान के द्वारा शुरू की गई थी, हमने पढ़ा अभी शिमला में बात हुआ था। तो मुस्लिम लीग के लोगों को जब देखा कि वो लोग ब्रिटिशर्स के खिलाफ भड़क रहे हैं तो मोहम्मद अली जिन्ना जो है, इसने एक अपॉर्चुनिटी के तौर पर ली और हिंदू मुस्लिम को एक साथ मिलाने के लिए इसका प्रयोग किया। देखिए, मोहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान की डिमांड जिन्होंने की थी, पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल थे, ये स्टार्टिंग में कभी भी नहीं चाहते थे कि पाकिस्तान बने, हिंदुस्तान और पाकिस्तान अलग हो, ऐसा ये कभी नहीं चाहते थे। इनका मानना था, कांग्रेस, ये दोनों के मेंबर थे, कांग्रेस के भी मेंबर थे और मुस्लिम लीग के मेंबर थे, इसलिए इनको ambassador of Hindu Muslim platform भी कहा जाता है मतलब हिंदू मुस्लिम भाईचारे का एम्बेसडर भी कहा जाता है मोहम्मद अली जिन्ना को। लेकिन बाद में क्या हुआ, कुछ परिस्थितियाँ ऐसी बन गई थी जिसके कारण पाकिस्तान की डिमांड हो गई, पाकिस्तान बन गया, देश अलग हो गया, लेकिन जिससे काफ़ी मारकाट भी फैली थी, जो कि काफ़ी एक दुखद घटना हुई थी। देखिए, जिन्ना जो था वो मोहम्मद अली जिन्ना दोनों के मेंबर थे, किसके? तो कांग्रेस के भी, आईएनसी और ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के भी। और ये जो है लखनऊ पैक्ट के पीछे सारा का सारा हाथ इन्हीं का था, ये सबसे ज़्यादा जिम्मेदार रिस्पॉन्सिबल यही थे लखनऊ पैक्ट के लिए। फिर देखिए दिसंबर 1915 में बाल गंगाधर तिलक जो कि एक एक्सट्रीमिस्ट लीडर थे, वो और गोपाल कृष्ण गोखले दोनों मिलते हैं किससे? तो मुस्लिम लीग के लीडर से। कहाँ पर? तो बॉम्बे में। ये पहली बार था जब मुस्लिम लीग और कांग्रेस जो है, और कांग्रेस में भी क्या तो दोनों एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरेट दोनों के लीडर और मुस्लिम लीग, तीनों पार्टीज के लीडर कहीं पर भी एक जगह पर मिले थे जॉइंट सेशन के लिए। तो इससे पहले तो हम जानते ही थे मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट तो पहले से ही एक दूसरे से भिड़ते रहते थे, दोनों को पसंद नहीं करते थे एक दूसरे को, और मुस्लिम लीग का भी थोड़ा बहुत यही हालत था, वो भी किसी को पसंद नहीं करते थे। लेकिन पहली बार 1915 में बॉम्बे में समिट होता है और तीनों एक साथ आते हैं। इसके बाद मीटिंग में क्या होता है, लीडर्स जो हैं एक दूसरे से सहमत हो जाते हैं। किस लिए सहमत हो जाते हैं? तो मुस्लिम लीग की जो भी कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स की डिमांड थी उसको ये लोग मान जाते हैं, वो मुस्लिम लीग को रिप्रेजेंटेशन देने के लिए तैयार हो जाते हैं और एक काफ़ी अच्छा अच्छी मीटिंग होती है जॉइंट सेशन में इनकी। फिर क्या होता है, अक्टूबर 1916 में नौ इलेक्टेड इंडियन मेंबर्स जो कि इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के मेंबर होते हैं, वो एक मेमोरेंडम भेजते हैं वायसराय को रिफॉर्म्स के लिए, मतलब हालत में सुधार के लिए क्या करते हैं तो वायसराय को एक पत्र लिखकर भेजते हैं। फिर क्या होता है तो 1916 में सभी दल के नेता कलकत्ता में फिर से मिलते हैं और सुझाव पर चर्चा करते हैं। सुझाव पर क्या चर्चा करते हैं तो संशोधन के लिए भेजा गया था वायसराय के पास जो पत्र जिसका कोई भी जवाब नहीं आता उधर से, तो उस पर चर्चा करते हैं कलकत्ता में दोबारा से मिलकर सभी नेता, कौन कौन, तो मॉडरेट, एक्सट्रीमिस्ट और मुस्लिम लीग, तीनों मिलते एक जगह पे। फिर फाइनली क्या होता है? फाइनली जब देखा जाता है इन्होंने कि कोई भी रिफॉर्म नहीं लाया गया क्लैम्सफोर्ड थे कौन? तो वायसराय थे, चिट्ठी पे चिट्ठी लिखते गए, याचिका करते गए, लेकिन ब्रिटिशर जो है कोई ध्यान नहीं देते थे, बोलते थे भाड़ में जाओ, हमको तुमसे कुछ लेना देना नहीं है। तो उसके बाद जो है इन Lucknow pact साइन किया जाता है 1916 में, किसके किसके बीच? तो आईएनसी और ऑल इंडिया मुस्लिम लीग। तो Lucknow pact में क्या होता है, एग्रीमेंट किया जाता है जो, उसमें कुछ ही विशेषताएँ बात जो है, जो मुस्लिमों को अधिक राइट दे दिया जाता है, कांग्रेस और दोनों जो है इक्वल एक दूसरे को मानते हैं। तो इसके बारे में हम लोग देख लेते हैं। तो सबसे पहले क्या है, देखिए लखनऊ समझौता जो है आईएनसी और ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के बीच में एक समझौता था जो कि 1916 में आयोजित दोनों पक्षों के संयुक्त सत्र में हुआ था। फिर जो है इसके बाद जो है पैक्ट में मुस्लिम लीग की शक्तियों को बढ़ा दिया जाता है और दोनों दलों के बीच में एक स्पष्ट संबंध एग्रीमेंट हो जाता है, जिसमें कि सीधे ही से कह दी जाती है कि मुस्लिम लीग के जो भी लोग हैं उनको स्पेशल राइट्स मिलेंगे और उनका रिप्रेजेंटेशन ज़्यादा माना जाएगा सरकार में। इसके बाद जो है सरोजनी नायडू, जिनको नाइटेंगल ऑफ इंडिया भी कहा जाता है, और इसके अलावा सरोजनी नायडू भारत की पहली महिला गवर्नर थी और कहाँ की थी ये आप लोग जो है कमेंट में आंसर बताइए कि सरोजनी नायडू जो है वो भारत में आज़ाद होने के बाद कहाँ की गवर्नर बनी थी। तो सरोजनी नायडू द्वारा मोहम्मद अली जिन्ना को the ambassador of Hindi Hindu Muslim unity की उपाधि दे दी जाती है। उनको कहा जाता है एम्बेसडर किसके, तो हिंदू मुस्लिम की एकता का जो है राजदूत बताया जाता है मोहम्मद अली जिन्ना को। फिर देखिए Lucknow pact की जो कुछ प्रमुख विशेषताएँ थी वो क्या क्या थी उस पर हम बात करते हैं। तो सबसे पहला जो है सेल्फ गवर्नमेंट। सेल्फ गवर्नमेंट क्या, तो भारत के लोगों द्वारा ही भारत का शासन चलाया जाएगा। मतलब ऐसा नहीं कि अब राज्य नेता जो भी होंगे वो भारतीय होंगे, ये बात नहीं थी। बात ये थी कि जो भी ब्रिटिशर्स की काउंसिल थी, वायसराय ऑफिस हो गया, लेजिस्लेटिव लेजिस्लेचर हो गया, इन सब में जो है भारतीयों का रिप्रेजेंटेशन बढ़ेगा, कम से कम जो है फिफ्टी प्रतिशत भारतीय रहेंगे। तो यही बात कही जो है सेल्फ गवर्नमेंट से संबंधित रखती है। फिर abolition of the Indian Council Act. Indian Council Act जो कि 1909 में आया था, अभी क्या है, अभी दोबारा 1919 में आएगा जिसमें रोलेट एक्ट आएगा, उसको हम लोग अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। अभी 1909 के बारे में जानिए। 1909 में जो आया था जिसमें भारतीयों को लगा था कि हमें स्पेशल राइट्स मिलेंगे, रिप्रेजेंटेशन दी जाएगी सरकारों में, लेकिन कुछ नहीं हुआ, सब बर्बाद, नील बटा सन्नाटा। तो उसका जो है एबॉलिशन कर दिया गया, उसको कहा गया फिर से सुधार करके लाओ, नहीं तो उसको पूरी तरीके से हटाओ। फिर क्या है सेपरेट एग्जीक्यूटिव फ्रॉम जुडिशरी। पहले क्या था, जुडिशरी मतलब कार्यकारिका और न्यायपालिका जो है वो एक ही थी। अब देखिए एग्जीक्यूटिव मतलब क्या होता है, तो एग्जीक्यूटिव जो होते हैं वो होते हैं कानून बनाने वाले, और जुडिशरी जो होती है कानून को सही तरीके से लागू करना, देखरेख करना, ये जो है जुडिशरी का था। अगर एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी एक ही पार्टी के रहेंगे, एक ही दल के रहेंगे, तब तो कभी लोगों का उद्धार होगा ही नहीं, जिंदगी बद से बदतर, लोग हैरान परेशान, और वही होगा सरकार मस्त और जनता पस्त। तो क्या किया गया, सबसे पहले हटा दिया गया जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव का अलग अलग किया गया। आज की भी जो हमारी शासन प्रणाली है भारत की, उसमें भी कार्यपालिका और न्यायपालिका अलग अलग है, जिससे कि लोगों की जो है, जो भी राइट्स हैं उसकी रक्षा की सके और कानून जो है वो सही तरीके से लोगों के हित में बनाया जाए। फिर तीसरा क्या था? तो जो भी सैलरीज थी किसकी, तो सेक्रेटरी वायसराय वगैरह की जो भी सैलरीज हुआ करती थी वो भारतीय फंड से नहीं बल्कि ब्रिटिश फंड से जाएँगी। मतलब भारत के जो भी, भारत की धन थी, भारत से इकट्ठा किया गया जो भी रुपया पैसा था, उससे अंग्रेजों को सैलरी नहीं दी जाएगी, सेक्रेटरीज को नहीं सैलरी दी जाएँगी। इनके लिए जो है ब्रिटिश लोग अपने फंड इंग्लैंड से इनकी सैलरी आएगी। और तीसरा जो था इसके बाद वो था one by third representation should be given to Muslim in central government. मतलब केंद्र सरकार में मुस्लिम वर्ग के लोगों को कम से कम एक बटा तीन रिप्रेजेंटेशन देना ही देना होगा। ये थे Lucknow pact के की फीचर्स। उसके बाद the number of Muslim in provincial legislature to be laid down for each province, मतलब प्रत्येक प्रांत में, प्रांत की विधायिका में मुसलमानों की संख्या प्रत्येक प्रांत के लिए एक फिक्स की गई। मतलब जैसे मान लीजिए कि बीस है तो बीस का वन बाई थर्ड कितना हो गया, तीन छक्का अठारह। तो इतने जो हैं ज़रूरी है, मतलब हर तीन में से एक जो है प्रांतीय संघीय विधायिका में वो मुस्लिम होना जरूरी है। फिर सेपरेट इलेक्टोरेट, इसके बारे में हमने बात कर ली फॉर ऑल कम्युनिटी, जब तक कि जो है एक जॉइंट इलेक्टोरेट की डिमांड नहीं कर दी गई थी तब तक सेपरेट इलेक्टोरेट थी हर कम्युनिटी के लिए, मतलब मुस्लिम के लिए अलग, हिंदू के लिए अलग, सिख के लिए अलग, ईसाई के लिए अलग, सबको अलग अलग अपना अपना एरिया दे दिया गया, जाओ तुम वहीं से चुनाव लड़ो, वहीं पे जीतो, खाओ पियो, ऐसा करो। लेकिन बाद में जो है सबके द्वारा मिलकर जॉइंट इलेक्टोरेट की मांग कर दी गई थी, उसके बाद इसको स्थगित कर दिया गया था। फिर जो है introduction of a system of weightage for minority representation, मतलब जो आरक्षण आज चलता है वो हिसाब किताब कि माइनॉरिटी रिप्रेजेंटेशन को वेट दिया गया कि अगर किसी एरिया में कोई पिछड़ा वर्ग है तो उसको रिप्रेजेंटेशन या फिर उसको जो है स्पेशल राइट्स मिलेंगे सरकार में आने के लिए, कानून में आने के लिए। फिर जो है लेजिस्लेटिव काउंसिल का जो टेन्योर है वो बढ़ाकर कर दिया गया पाँच साल, जो कि आज भी पाँच साल रहता है सरकार का कार्यकाल। फिर एक बटा दो मेंबर जो होंगे इंपीरियल लेजिस्लेटिव की काउंसिल की वो भारतीय होंगे, मतलब राज्यसभा और लोकसभा में जो भी जितने भी लोग होंगे, मतलब मान लीजिए सौ लोगों की कमेटी है तो उसमें जो है कम से कम पचास जो है वो भारतीय होने चाहिए। ये Lucknow pact के बाद जो है की फीचर्स थे। फिर जितने भी इलेक्टेड मेंबर होंगे वो डायरेक्टली अडल्ट वोटिंग के तौर पे चुने जाएँगे, मतलब चार बटा पाँच जो है वो वोटिंग द्वारा चुने जाएँगे और एक बटा पाँच जो है ये नॉमिनेटेड होंगे किसमें, तो लोकसभा में। अब चार बटा पाँच मतलब क्या, तो जैसे मान लीजिए कि बीस है तो बीस में जो है सोलह लोग होंगे निर्वाचित और चार लोग होंगे नॉमिनेटेड।
तो इस वीडियो में जो है हमने डिटेल में डिस्कस कर लिया Lucknow pact के बारे में। हमने उसके बैकग्राउंड में देखा कि कैसे मुस्लिम लीग का गठन किया गया। मुस्लिम लीग का गठन लॉर्ड मिंटो ने करवाया था। क्यों करवाया था? तो भारत में फुट डालो और शासन करो की नीति को और ज़्यादा अच्छे से इंप्लीमेंट करने के लिए हिंदू और मुस्लिम के बीच में मतभेद पैदा करने के लिए। फिर हमने देखा मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म के बारे में। उसके बाद Lucknow pact के बारे में पढ़ा, क्या क्या की फीचर्स थे, कौन कौन प्रमुख नेता थे उस समय, मोहम्मद अली जिन्ना को क्यों कहा जाता था the ambassador of Hindu Muslim unity. तो इन सब चीज़ों के बारे में हमने आज के इस लेक्चर में डिस्कस कर लिया डिटेल में। इस लेक्चर की पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो वो आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया और यहाँ पर भी उसका लिंक दिया गया, आप यहाँ से भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं। और A B studies नाम का हमारा फेसबुक पेज है, वहाँ भी आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं हमारे लेटेस्ट अपडेट की। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, जिसमें हम बात करेंगे इंडियन काउंसिल एक्ट 1919 के बारे में, और साथ ही हम देखेंगे जलियांवाला बाग मैसाकेर के बारे में, जो कि एक काफ़ी दर्दनाक और शर्मनाक घटना थी जो कि ब्रिटिश के शासनकाल में भारत में हुई थी। मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then do like, share, subscribe and press the bell icon for the latest update from AB studies. Thank you.